हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग फाइनली उस पड़ाव के ऊपर आ चुके हैं। मतलब क्या है, तो कल का दिन आप सभी लोगों को पता है बजट होगा, बजट होगा, आएगा 1 फेब को आएगा, जो कि आना ही था कभी ना कभी, ठीक है। सो वो कल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड बजट में देखा गया काफ़ी सारे सेक्टर, काफ़ी सारे शेयर्स रडार के ऊपर हम लोग को रहते हुए देखने को मिलेंगे। उसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो आ जाएगा। बट सबसे ज़्यादा अगर रिटेल इन्वेस्टर का अगर किधर इंटरेस्ट है ना दोस्तों, तो वह है रेलवे सेक्टर के ऊपर, रेलवे स्टॉक्स एंड उसी के साथ साथ कुछ और भी स्टॉक्स है, उनको भी हम लोग यहाँ पे कवर ज़रूर करेंगे, ठीक है। एंड इसके पीछे का रीज़न अगर देखा गया तो एक ही है कि जिस प्रकार से रेलवे स्टॉक्स भागे हैं तो वो तेज़ी कंटिन्यू रखने के लिए जो उम्मीद लगाई जा चुकी है कि भाई रेलवे सेक्टर में ये होगा, ये हो सकता है करके, तो ये होगा नहीं होगा, if but वाला खेल, उसके ऊपर कल फुल स्टॉप लग जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। एंड जितने भी अगर हम लोग बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस देखे, ब्रोकर्स देखे, फर्म्स देखे, उनके भी जो रिपोर्ट्स निकल कर आ रहे हैं कि भाई ये हो सकता है, वो हो सकता है, उनमें भी वही एक्सपेक्टेशंस दिखाई जा रही है। जैसे कि जो बजट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, आने वाले समय में भी यहाँ पे मतलब कल के दिन की अगर हम लोग बात करें तो अच्छा खासा कैपेक्स यहाँ पे किया जा सकता है रेलवे स्टॉक से रिलेटेड, लगभग 15 से 20% का कैपेक्स एक्सपेक्ट यहाँ पे किया जा रहा है। एंड एकदम कॉमन सेंस वाली बात है दोस्तों कि मतलब जो लोग पूछ रहे थे सर क्या रेलवे स्टॉक्स कल भागेंगे या गिरेंगे, ठीक है, ये डिपेंड करता है ना कि निर्मला सीतारमन जी क्या बोलती है, ठीक है। कैपेक्स का अर्थ मैं ऑलरेडी आपको बोल चुका हूँ कि रेलवे वाली जो कंपनियां हैं उसके लिए सरकार कितना पैसा देने के लिए रेडी है, ऐसा समझो, ठीक है। अगर सरकार बोलती है भाई कि 15-20% इतना नहीं दे पाएंगे करके, कम दे पाएंगे करके, अगर सिंगल डिजिट में आ गया करके तो कम पैसा रेलवे कंपनीज को जाएगा, कम जाएगा तो भाई आप समझ सकते हो यहाँ पे कि ज़्यादा बिजनेस के लिए पैसा उनको नहीं मिलेगा, रेवेन्यू कम मिलेगा, हो जाएगा, प्रॉफिट कम हो जाएगा, तो स्टॉक्स गिर जाएंगे। अगर एकदम ही ज़्यादा दे दिया तो फिर स्टॉक्स भागेंगे करके। तो ये पूरा खेल इसी के ऊपर डिपेंड है, ठीक है। एंड बाजार ये मान के चल रहा है कि देंगे करके, अच्छा पैसा देंगे करके। अभी ये देंगे नहीं देंगे वो तो कल ही पता चलेगा, इसीलिए तो स्टॉक्स इतने भाग रहे हैं, ठीक है। और जितने भी रिपोर्ट्स यहाँ पे निकले हैं वहाँ पर भी अगर आप देखोगे, लाइक एक्सिस सिक्योरिटीज़ की भी अगर आप बात करें तो वो भी वही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फाइनेंशियल ईयर 25 का जो अभी हम लोग को बजट देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, इंटरिम ही भले क्यों ना हो, बट 10 से 15% का तो एटलीस्ट इतना तो कैपेक्स तो यहाँ पे रेलवे के लिए तो यहाँ पे होना ही चाहिए। प्लस नुवामा का भी जो एक्सपेक्टेशन है हम लोग को कुछ वैसा ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है, 15 to 20% के आसपास तो यहाँ पे रहना चाहिए।
या फिर अगर हम लोग शेर खान की भी बात करें तो उनका भी एलोकेशन सेम वैसा ही है कि रेलवे से रिलेटेड अगर देखा गया जिस हिसाब से वो स्टॉक यहाँ पे भागे हैं, ठीक है, एंड जिस डायरेक्शन में जा रहा है, डिमांड भी देखने को मिल रहा है, लगभग 15 से 20% के रेंज में तो ये मतलब एलोकेशन तो यहाँ पे रहना चाहिए। अगर इससे अगर कम निकल गया, 10 से नीचे तो कम अगर निकल गया तो भाई तो लोअर सर्किट लगने के भी डर रहेंगे। देखिए लोअर सर्किट मतलब इसका अर्थ ही नहीं कि ख़त्म हो गया करके, नहीं, आपको ये चीज़ समझनी है। कल सरकार के एक फैसले के चलते, ये मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, कल सरकार के एक फैसले के चलते इसका अर्थ ये नहीं होगा कि रेलवे स्टॉक्स के ऊपर ताला लग जाएगा या फिर स्टॉक जीरो हो जाएंगे करके, नहीं। अगर यहाँ पे उम्मीद के हिसाब से अगर चीज़ें हुई तो फिर कोई बात मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आइदर स्टॉक्स तेज़ी दिखा सकते हैं या फिर तेज़ी मेंटेन भी रह सकती है, बट अगर उस हिसाब से अगर नहीं हुआ तो इसका अर्थ ये नहीं कि सब कुछ खत्म हो गया करके। हाँ, हो सकता है गिरावट हो सकती है, सर्किट के हिसाब से गिरावट हो सकती है, बट कुछ दुनिया खत्म नहीं हो जाती है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हम लोग को सेंसिबली यहाँ पे समझने की भी ज़रूरत है। एंड ये मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ, जिसको बिजनेस समझ में आ जाता है उसको ये सारी चीज़ें समझ में आएगी। ये कोई अकेला रेलवे बजट नहीं है, इसके बाद भी हम लोग को बहुत सारे बजट्स देखने को मिलेंगे, हर साल आता है, ठीक है। तो ये चीज़ समझनी है यहाँ पे, वरना क्या हो जाएगा कि एक छोटा मोटा गिरावट या फिर करेक्शन देखकर, देखिए हमेशा हम लोगों ने वर्स्ट के लिए प्रिपेयर करना होता है। मैं तेज़ी के लिए तो आपको ये बात नहीं बोल सकता ना, तेज़ी के लिए किसको क्या ज़रूरत है, मंदी के लिए हम लोग बातों के डिस्कशन यहाँ पे रखते हैं, ठीक है। सो अगर वैसा अगर हुआ तो इसका अर्थ ये नहीं कि सब कुछ ये स्टॉक ही खत्म हो गए करके, ठीक है। एंड जो पुराने प्लेयर्स हैं उनको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, और जिन्होंने 2-2, 2.5-2.5 साल से होल्ड करके रखा हुआ है वो वाला पुराना फेस, उनको तो मतलब ज़रूरत भी नहीं है। उनको तो पता है कि भाई ये कंपनियां कैसे वर्क करेंगी, इस साल नहीं तो अगले साल, उसके साल नहीं तो उसके अगले साल। तो ये तो चीज़ें लॉन्ग टर्म में तो अच्छा खासा वर्क यहाँ पे होने ही वाली है। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वाले जो है ना, उनको ज़्यादा कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, इवन दो कुछ भी कल हो जाए, ठीक है। हम चाहेंगे ही भाई कि ऊपर ही जाए करके, कौन चाहता है कि भाई नीचे जाए करके। हाँ, प्रॉब्लम किसको होती है पता है, शॉर्ट टर्म वाली, या फिर जो फोमो के चलते रैंडमली जो बाइंग करते हैं ना, उनकी हालत ख़राब हो जाती है, ठीक है। या फिर जिन्होंने जस्ट अभी अभी बाइंग की होगी, ठीक है, वो तो चाहेंगे कि भाई अच्छा ही खबर आ जाएगा, क्योंकि उनका स्टॉक कॉस्ट के नीचे जाने के चांसेस, ठीक है, स्टॉक्स ईजिली रहेंगे अगर कुछ भी 19-20 हुआ तो, ठीक है। तो ओवरऑल कंक्लूजन बस मैं इतना ही यहाँ पे कहना चाहूँगा दोस्तों कि कल के एक चीज़ के चलते, ठीक है, कोई रेलवे स्टॉक्स ऐसा नहीं होगा कि ख़त्म ही हो जाएगा करके। एंड जिस प्रकार से सरकार यहाँ पे काम करे, एलोकेशन देखने को मिल रहा है, और जितना बड़ा हमारा देश है, ठीक है, काफ़ी काम होना यहाँ पे बाकी है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स भी हम लोग को पता है यहाँ पे होने चाहिए। बाकी की अगर हम लोग बात करें तो मैं स्टॉक्स आपको बता चुका हूँ कि RVNL ज़्यादा फोकस में क्यों रहेगा, IRCON क्यों रहेगा, क्योंकि ये इंफ्रा से जुड़े हुए हैं, सबसे पहला स्टेप तो यही रहता है, ठीक है। तो ये एक देखने वाली बात होगी। सो जिनमें अच्छी खासी तेज़ी की उम्मीद की जाती है, तो अगर वैसा नहीं हुआ तो सबसे ज़्यादा पिटाई भी उन्हीं की हम लोग को होते हुए देखने को मिल सकती है, तो उसके लिए भी मेंटली प्रिपेयर यहाँ पे रहना होता है। बट अच्छी बात यह है कि बजट आने से पहले भी आप देख सकते हो आज के दिन भी 4-4.25% यहाँ पे भागे, तो अच्छा खासा बाइंग उम्मीद, मतलब लोग कितना ज़्यादा उम्मीद लेकर चल रहे हैं आप अंदाज़ा यहाँ पे लगा सकते हो। तो सरकार के लिए भी इतना ईजी नहीं होगा। वैसे तो देखा गया सब कुछ रेडी हो चुका है, सिर्फ अभी बजट को यहाँ पे पेश करना बाकी है। तो ये एक मतलब जब रेलवे सेक्टर से रिलेटेड जब बातें होगी ना दोस्तों, मज़ा आ जाएगा बाज़ार में देखने के लिए, लाइव चीज़ें देखने के लिए, ठीक है। तो ये ज़रूर आप लोगों ने इन चीज़ों को फोकस में यहाँ पे रखना है। Then उसके बाद तो आपको पता ही है IRFC radar पे रहेगा, ये भी ज़बरदस्त भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। काफ़ी लोगों ने मज़ेदार भी कमेंट यहाँ पे की थी। अच्छी बात ये लगी कि लोग इस प्रकार से सोचते भी एंड सोचना भी चाहिए कि सर देखा गया ना तो रेलवे बजट अच्छा ही आएगा, क्यों ऐसा किसी ने क्यों अच्छा बोला, मतलब आपको जस्ट एक बात बता रहा हूँ। तो ये कह रहे थे सर देखिए यहाँ पे वो चाहे तो OFS ला सकते थे, ठीक है, बट उन्होंने लाया नहीं, मतलब कुछ तो अच्छा लेकर आएंगे, स्टॉक्स भगेगा और उनको फ़ायदा होगा करके। मतलब ये हर किसी का अपना अपना विचार करने का तरीका होता है, ठीक है। अभी होगा नहीं होगा तो वो तो हम लोगों को कल ही पता यहाँ पे चल जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा हो ही जाता है तो अच्छी बात है भाई, कौन चाहता है भाई स्टॉक्स नीचे गिरे करके, फ़ायदा ही फ़ायदा यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। एंड बेयर वालों को भी क्या चाहिए भाई, एक रीज़न चाहिए, मतलब प्रॉफिट बुकिंग करने वालों की भी। अभी आप किसी का भी चार्ट पैटर्न देखो, इतना भयंकर चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है, हर कोई यहाँ पे ज़बरदस्त पैसा छाप कर बैठा हुआ है। तो ऑब्वियसली अगर कुछ बुरा होगा तो हर कोई अगर देखा गया या फिर जो जिन्होंने पुराने समय से बाइंग करके रखी हुई है वो फटाफट प्रॉफिट बुकिंग की और हम लोग को बढ़ते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। सो एक बात याद रखना, जो स्टॉक जितना अच्छा तेज़ी से भागता है तो गिरावट भी उनमें उतनी ही रहेगी, तो उसके लिए भी मेंटली प्रिपेयर रहना हम लोगों को थोड़ा बहुत यहाँ पे आना चाहिए। Then RailTel भी ज़बरदस्त यहाँ पे काम कर रहा है। एंड IRCTC देखा गया, ये थोड़ा सा एकदम लास्ट बेंच पे यहाँ पे बैठा रहेगा, ठीक है। ये बाकी के जो जितने भी स्टॉक है, खास करके जो पहले तीन बताए IRFC, IRCON and RVNL, इनके ऊपर तो एकदम ही ज़्यादा फोकस यहाँ पे रहेगा। ये डायरेक्ट बेनिफिट्स इनको यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिलेगा। एंड उसके बाद अगर देखा गया तो IRCTC जैसी कंपनीज को बाद में मिलेगा बेनिफिट, ठीक है। इसका मैंने एक्सप्लेनेशन बहुत बार आपको बता दिया है कि सब कुछ रेडीमेड होने के बाद इनके सर्विसेज स्टार्ट यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। तो कल का दिन के हिसाब से अगर देखा गया तो ये पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होने चाहिए। मैं बस इतना ही कह सकता हूँ, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट इतना तो कह सकता हूँ कि अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो एक इससे कोई दुनिया यहाँ पे खत्म नहीं होती है। लंबी पारी के लिए अगर देखा गया ये कंपनी में काफ़ी पोटेंशियल्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, रेलवेज की बात करें तो, ठीक है। उसमें अप्स एंड डाउन्स आएगा। अभी RVNL, माफ़ कीजिएगा, IRCTC की भी बात करें तो बीच में आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भी कितना ज़बरदस्त क्रैश आया था, 50% गिरा था। फिर यहाँ पे भी ऑलमोस्ट आप देख सकते हो 50% तो यहाँ पे गिरा था। तो इसका अर्थ ये नहीं कि दी एंड हो गया करके, हाँ एक लंबी अवधि तक वो कंसोलिडेशन फेज में जाता है, फिर बड़े प्लेयर्स यूजुअली नहीं आते क्योंकि पैसा लग चुका होता है ऑलरेडी, वो ओवर हीट रहते हैं करके, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बट एक बात याद रखना कि इसमें दी एंड नहीं होता है। याद रखना किसी भी चीज़ का दी एंड कब हो जाता है कि उसका बिजनेस ही खत्म हो गया करके, तो ये कोई बिजनेस खत्म नहीं होगा, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। हाँ, बट इसमें जो दाव लगाया जा चुका है बजट के पहले, वो काफ़ी बड़ा दाव यहाँ पे लगाया जा चुका है, तो इसलिए ये स्टॉक्स हम लोग को काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो देखने वाली बात होगी कि कल का कैपेक्स यहाँ पे कितना होता है रेल बजट से रिलेटेड, बस उतना ही अनाउंसमेंट यहाँ पे सुनना है, उससे ही बाजार रिएक्शन अपना यहाँ पे दिखा देगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे रिन्यूएबल एनर्जी, उसके ऊपर भी फोकस रहेगा। उसमें भी देखा गया तो एक ही स्टॉक के ऊपर हर किसी का फोकस है, सोलार से रिलेटेड, ठीक है, वो रूफटॉप से रिलेटेड सरकार ने जो बात यहाँ पे कही है, तो इस चीज़ के चलते IREDA आज के दिन भी आप देख सकते हो कि बिकवाली भी यहाँ पे हुई है स्टॉक्स में, बट बाइंग इतनी ज़बरदस्त यहाँ पे चल रही है, बहुत सारे लोग ऐसे भागते हुए ट्रेन पकड़ते हैं, आपको पता ही है। बाइंग करना गोली कोई गलत बात नहीं होती है, बट रैंडमाइजेशन के हिसाब से बाइंग करना। रैंडमाइजेशन का बाइंग का अर्थ क्या होता है कि कल आज 180 है ना, कल 150 हो गया ना, तो वो बोलते हैं कि स्टॉक खराब है करके, ये हो गया रैंडम बाइंग। भाई ऐसा स्टॉक गिरने से कोई ख़राब नहीं होता है, ये चीज़ें हर किसी को भविष्य में फेस करनी है। आपके पोर्टफोलियो में जितने भी स्टॉक्स देखने को मिल रहे हैं ना आपको, आज नहीं तो कल वो 20, 30, 40, 50% तो गिरने ही वाले हैं। ये बात हमेशा मैंने इसके पहले भी वीडियो बना के यहाँ पे रखा हुआ है। कभी कोविड के रीज़न से गिरेंगे, कोई किसी वॉर के रीज़न से गिरेंगे, बट गिरेंगे ज़रूर, ठीक है। तो ये जो रैंडमाइजेशन जो बाइंग यहाँ पे होती है ना, डिसीजन होती है ना, मैंने इसके पहले भी एक बात आपको सिखाई थी कि अगर आपका स्टेप 1 गलत है, स्टेप 1 कौन सा, कि आपने क्यों खरीदा है, ये अगर आपका क्लियर नहीं है तो फिर आपका आगे के जितने भी कैलकुलेशंस रहेंगे वो सब मिसमैच हो जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या करे करके, ठीक है। होल्ड करे कि सेल करे, आप इसको पूछोगे, कमेंट सेक्शन में पूछोगे एंड आप अल्टीमेटली फ्रस्ट्रेशन में चले ही जाओगे। बट अगर आपका स्टेप 1 एकदम क्लियर है कि मैं इस स्टॉक में क्यों जा रहा हूँ, ये कंपनी कितनी बड़ी हो सकती है, that's it, फिर आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं, आपको समझ में आएगा कि इस प्रकार की चीज़ें बाजार में यहाँ पे चलती रहती है। तो IREDA भी फोकस में यहाँ पे रहेगा, देखना पड़ेगा प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के चलते इनका क्या बेनिफिट इनको यहाँ पे मिलेगा। एंड इसी चीज़ के चलते वो REC की भी बात करें, PFC की बात करें, वो भी फोकस में रहेंगे। एंड TATA POWER जैसी कंपनी भी फोकस में रहेगी, वारे रिन्यूएबल्स की बात करें वो फोकस में रहेगा, स्टर्लिंग विल्सन फोकस में रहेगा। ये ऐसे स्टॉक्स है जो कि बजट के पहले सबसे ज़्यादा ओवरहीट है। हर वक्त बजट में देखा गया ना दोस्तों, कोई ना कोई सेक्टर ऐसा होता है जो सबसे ज़्यादा एकदम मतलब उम्मीद के चलते काफ़ी भागता है। तो ये इस वक्त का ये जो दो सेक्टर है, खास करके रेलवे एंड ये रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड ये वाली कंपनी है, रेलवे ने तो भाई हद ही पार कर दी है, ठीक है। तो वहाँ पे यूजुअली देखा गया कि उम्मीद के ऊपर खड़ा रहना बहुत ही टफ यहाँ पे रहता है। तो वो एक देखने वाली बात होगी कि कल इनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है करके। बट ओवरऑल फाइनल कंक्लूजन में बस इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों कि इनके चलते इनके बिजनेस के ऊपर ऐसा कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा कि ख़त्म ही हो गए करके। हाँ, एक छोटा सा हम लोगों को नाराज़गी अगर वैसा नहीं हुआ तो नाराज़गी ज़रूर देखने को मिल सकती है, उसके लिए लंबी अवधि के लिए होल्ड यहाँ पे करना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म वालों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी क्योंकि उनके पास ऑलरेडी मैसिव रिटर्न्स यहाँ पे बन चुके हैं, उनके लिए 10, 15, 20% टॉप से गिरावट भी ज़्यादा कोई उनको दिक्कत नहीं देगी। सिर्फ दिक्कत जो ये फोमो के चलते बाय कर रहे हैं ना, उनको काफ़ी होने वाली है, ठीक है। ये तो अभी शेयर बाजार में ऐसे हर किसी टाइप के लोग आपको यहाँ पे मिल ही जाएंगे, ठीक है। तो वो अगर यहाँ पे अपने आप को सुधार लेते हैं तो फिर हम कह सकते हैं कि अगर कुछ 19-20 अगर हो गया तो भी उनको मतलब ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। जिसका सोल्यूशन मैंने आपको हमेशा कहा है कि अगर आप कोई भी अच्छा स्टॉक टॉप पे अगर खरीद ही लेते हो और वो अगर नीचे आता है तो एक ही ऑप्शन आपके पास बचता है कि होल्ड करना। अगर वो स्टॉक जेन्युइनली अच्छा है तो आपको रिटर्न मिल जाएंगे। आप TATA POWER भी देखो, एक टाइम के हिसाब से ज़बरदस्त भागा था, उसके बाद एग्जैक्टली लिख कर बोल रहा हूँ 1.5 साल स्टॉक्स भागा ही नहीं, जहाँ से था वहीं पे था। इसका अर्थ नहीं वो खत्म हो गया, ये फेज हर किसी को जाना ही है इससे, ठीक है। रेलवे स्टॉक का भी एक ऐसा टाइम आएगा कि 1.5-1.5 2-2 साल वापस चलेंगे ही नहीं, फिर लोग बोलेंगे अरे ये तो स्कैम था, फ्रॉड था। वो कोई फ्रॉड स्कैम नहीं है भाई, ठीक है। वो हर किसी स्टॉक में वो नेचर रहता ही है, ठीक है। उसके अर्निंग्स जैसे इंप्रूव हो जाएंगे उस हिसाब से वो भागेंगे। अभी आप देख सकते हैं TATA POWER ब्रेकआउट देके वापस ऊपर भागा कि नहीं, वो वापस शांत हो जाएगा, फिर एक एक साल नहीं चलेगा, फिर वापस रॉकेट बन जाएगा 6-7 महीने में एकदम। तो ये प्रकार की चीज़ें यहाँ पे बाजार में चलती रहती है। तो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे यहाँ पे मैंने कवर करके यहाँ पे रखे हुए हैं। सो वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।